कंगना रनौत पर फूटा राखी सावन का गुस्सा विडियो शेयर कर राखी ने सुनाई कंगना को खरी खोटी गुस्से में राखी ने कहा कंगना को साइको वेला आखिर कंगना की किस बात पर आया राखी को इतना गुस्सा आई ये जानते हैं पिछड़ी जाती के समाज के लोगों को तुमने चुआ कहा है, तो कंगना रनावत तुमने उन्हें अब्यूस किया है, पिछड़ी जाती के लोगों को बुरा बोलने के लिए, कंगना रनावत तिरा मूँ काला, अगर तुम इंसान हो, तो उन सब से माफी मांगो, हर इंसान एक समान है जब उपर वाला इश्वर हर एक इंसान को सुरच की खिरने और चांद की रोशने देता है तो कंगना रनावद तुम कौन होती हो इंसान जातियों को अलग-अलग करने वाली और उच नीच में भेद भाव करने वाली तुम कोई नहीं हो इसलिए तुमने पीछडी जाती के लोगों को चूहा कहा है चूहिया तुम हो सोच वेखा के हच को चली कंगारा नावत तो तुम हो चूहिया ना के हमारे लोग है हिंदुस्तान का समविधान पड़ो आज तुम आजाद हो because हमारा सम्विधान strong है डॉक्टर बाबा साहब आमबेड करजी ने जो नेक काम किये हैं जो सम्विधान को लाए हैं जो बदला है वो कोई नहीं कर सकता जैभिम पुराने जमाने में औरते husband के मर जाने के बाद सती की जाती थी उनके बाल निकाल दिये जाते थे आज तुम आजाद हो क्योंकि हमारे लिए सम्विधान है हमारे लेजंटों ने हमारे लिए बलिदान दिया है और तुम हमारे पिछरी चाती की लोगों को हमारे समाज को तुम अब्यूस करती हो ये मद भूलो के तुमने चांसी की रानी के ओपर फिल्म बनाई थी कौन थी वो वो भी पिछरी चाती की एक महिला थी जिनोंने युद किया था अपने लोगों के लिए भूल गई उसके लिए तुमने काफी अबड़ बटो रहे हैं माफिय मांगो और हम जैसे लोग ये नहीं होने देंगी, हम देश के साथ हैं प्रंगना सावित्री भाई फुले जी को आप जानती हो के नहीं मुझे नहीं पता बड़ इस देश में सबसे पहले जो महिलाओ के लिए स्कूल है उन्होंने खुला था तो आज तुम पढ़ लिख कर इतना चबड़ करती हो तो तुमें उन्हें धनिवाद देना चाहिए उनके आरती उतारने चाहिए उनको पूझा करने चाहिए क्योंकि पिछले जो पिछले जमाने जो पहले हुआ करता था कि और विद्वा हो जाती तो उन्हें कोने में बिठा दिया जाता था उनका खाना पिना लगुआ करता था उनके बाल मुणवा दिये जाते थे उनको सती कर दिया जाता था औरतों के लिए कोई भी कोई भी सुविधाय नहीं थी तो इनकश्क्र गुजार करो कि आज तुम आजाद हो सब फिमेले आजादे इतिहास पड़ो अगर दिमाग में बुद्धि काम नहीं कर रही है इतिहास पड़ोगे तो पता चल जाएगा कि सावित्री भाई फुलेज ने कितने अच्छे काम किये है कंगना रनावत समविधान पड़ो समविधान नहीं होता तो तुमें जोहर करना पड़ा और अगर तुम विद्वा हो जाती तो तुमें सती हो जाना पड़ता एक कोने में बैठे रेना पड़ता संसार से अलग कर दिया जाता और तुम दूसरी शादी भी नहीं कर सकती तुम इस लिए समीधान पड़ो सोचे समझे बगर मत बोलो समीधान ना होता तो आपको सती कहलाना पड़ता समीधान ना होता तो आप ये पढ़ लिख कर स्कूल भी नहीं जा पाती, कुछ नहीं कर पाती, यहां तक जो बॉलीवुड में आके जो तुम स्टार बनी हो, हम बने हैं स्टार, जितने भी स्टार बने हैं, लोग सम्विधा नहीं होता, तो इतने काम्याब भी हम नहीं होते हैं, और महिला आय खास करके इतनी आगे नहीं बढ़ पाती, बहुत सारे लोगों की माओं ने बरतन मांच कर, सड़कों पर जड़ू लगा कर, अपने बच्चों की परवरिश करी हैं, तो उन लोगों को तुम अभियूज मत करो, इश्वर न करे कि तुमारी माने ऐसा कुछ तुमारे ले किय हो, लोगों के बरतन मांच कर, सड़कों पर जड़ू लगा कर, लोगों के टोईलेट दो कर, तुम्हें पढ़ाया हो, अगर तुम्हें अच्छे परवरिश मेरी मिली है, तो वो सम्विधान को धन्यवाद करो, इश्वर को धन्यवाद करो, जो दूसरों को पीछुरी जात की बेटी थी, जो अपने लोगों के लिए लड़ी थी, तो क्या ये आप भूल गई, तो आप शुशान्त के लिए नियाय मांगो, उसके खोनी को तो हम भी ढून रहे हैं, चार फोटो मोदी जी के साथ क्लिक कराने से, आप देश के प्रधान मंत्री नहीं बन जाएगी, त तुम चार फोटो तुमने क्लिक करें, हम तो मोदी जी के पास उदर जाके, हम उनको खुद मिलकर आए हैं, मोदी जी साथ एक बार नहीं, दो-तिन बार हम मिले हैं, लेकिन हमने कभी नहीं सोचा, कि हम देश को हाथ में ले लेंगे, मोदी जी के साथ चार फोटो ठिंचवा जाने से, मोदी जी को दो-चार बार मिलने से, तुम खुद को प्रदानमंतरी समझ के बैठी हो क्या? गलत फहिमे में जीना बंद करो, कंगना रनावत वल आपकी क्या राय है इस पूरे मामले पर, अपनी राय आप हमें कमेंट सेक्शन में लिकर जरूर बताएं और ऐसी ही अपडेट्स के लिए, स्टे टून वित अस